So, good evening once again. दोस्तों, आज की इस क्लास ने हम आगे के कोश्चन देखने वाले हैं। और पहला ही कोश्चन आप अपनी स्क्रेन पे देख पा रहे होंगे। माउ से related कोश्चन है। माउ से related कोश्चन है। माउ क्रांती को अत्यंत आवश्यक तत्व मानता है। उसके अनुसार क्रांती द्वारा ग्रह युद कराए जाने चाहिए। देखिए क्रांती को माउने काफी important माना और क्रांती के द्वारा ग्रह युद कराए जाने चाहिए। ये पिसले कल भी हमने देखा। उसने सरोहारा वर्ग को क्रांती की संचालन शक्ति माना और सरोहारा वर्ग में किसान और श्रमिक दोनों आ जाते हैं माओं ने केवल श्रमिकों को करांती का साधन बताया ये बिल्कुल गलत है केवल श्रमिकों को नहीं इन्होंने किसानों की भी बात की थी तो option तीन तो गलत है उसने किसानों में करांती कारी कारवाही करने की क्षमता स्वतंतर रूप में मानी यानि किसान अपने आपसे स्वत बलकि समय वादी पार्टी उनमें करांतिकारी गुन को लाएंगे तो यहाँ पर option 1 और 2 ही सही हूंगे. Option 1 और 2 और यहाँ पर हम देखते हैं, option 1 और 2, यहाँ पर option ही नहीं है, 1 दो के साथ 4 है. 4 तो हम पहले ही गलत मान के चल रहे हैं. 4 तो पहले ही गलत हैं. और इसके साथ साथ option तीन भी गलत है ठीक है दर्समिन ये सारे option गलत है इसका correct answer option एक और दो होगा निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए रॉल्स ने नियाय के नियमों का पता लगाने के लिए अनुबंध मूलक्स माज दर्शन का सहारा लिया और पिछले करने हम देख चुके हैं बिल्कुल इन्होंने contract theory की बात की थी social contract की बात की थी जो की अज्यानता के परदे के दोरान इन्होंने दिखाया है रॉल्स के अनुसार मूल स्थिती में मनुष्य अज्यानता के परदे के पिछे बैठे हुए हैं तो ये भी बिल्कुल सही है अज्यांता के परदे के पीछे बैठे हुए हैं लोग दूसरा, तीसरा राॉल्स के अनुसार मूल स्थिती में मनुश्य को न्याय की चेतना नहीं होती देखिए मूल स्थिती में जो मनुश्य बैठे हुए है उन्हें अपने social status का पता नहीं होता उन्हें न्यायक की चेतना होती है अगर वो कोई ऐसे कानून बना रहे हैं जो पूरे समाज में लागू होने तो उन्हें justice का तो पता है लेकिं उन्हें अज्यांता के परगे के पीछे अपनी सामाजिक स्थिती का पता नहीं है उन्हें अपनी status का पता नहीं है कि वो आगे चलकर कहां जाएंगे और अभी हमारी क्या स्थिती है किस जाती से है किस धर्म से है ठीक है तो यहाँ पे देखी ये बिलकुल सही है अनुबंद मुलक स्माज की स्थापना किस के माध्यम से इन्होंने की यह कि इन्होंने अज्ञानता के परदे के माध्यम से जिसमें इन्होंने मूल स्थिती की बात की that's mean option 3 तो गलत है रॉल्स के अनुसार मूल स्थितियों में मनुष्य को अर्थशाष्टर और मनोविज्यान का आरंभी ज्यान होता है देखे ना तो इन्हें इकॉनमी का पता है ना ही इन्हें मनोविज्यान का पता है क्याने वाले टाइम में मैं रिच बनूँगा या पूर बनूँगा that's mean इसका correct answer option भी होगा केवल एक और दो रॉल्स से संबंदित निमलिखित कतनों पर विचार किजिए पहला कतन है रॉल्स के नुसार न्याय समाज का प्रथम सदगुण है रॉल्स के नुसार न्याय समाज का प्रथम सदगुण है रॉल्स के नुसार न्याय पूर्ण समाज और उत्तम समाज एक ही बात है यानि न्याय पूर्ण समाज और उत्तम समाज एक ही चीज है रॉल्स ने अपने न्याय सिधान्त के अंतरगत उप्योगितावाद के विभिन रूपों का विरोध किया है रॉल्स ने अपने न्याय सिधान्त में आदर्शवाद को प्रमुकता दी है क्या वो idealistic थे क्या उन्होंने आदरश्वात को प्रात्मित्ता दी है आपको यहाँ पे सही कथन बताने है कि इन में से क्या सही है इन में से क्या option सही है देखिए पहला बिलकुल सही है न्याय को समाज का प्रतम सद्गुन बताया है इनकी theory of justice में यही से इनकी theory of justice शुरू होत चीज़े है न्याय पुर्ण समाज और उत्तम समाज दोनों अलग अलग चीज़े हैं यह बात की है रॉल्स ने तो दो नहीं हो सकते हैं जहां पे दो होंगे वो सारे गलग है दो option यहां पे भी है अब बच्चे आपके पास option एक और option चार उसके बाद रॉल्स ने न्याय सि पाधार पे इस चीज़ की बात की है डाट मिन option तीन सही है चार रॉल्स ने नियाय सिधानत में आदर्शवाद को प्रमुकता दी है हां यह कहा जा सकता है रॉल्स ने अपने जो सिधानत है उसमें प्रमुकता दी है किसको आदर्शवाद को क्योंकि इन्होंने जो वेल्स ignorance की बात की थी इन्होंने जो पंज्यानता की परदे की बात की थी यह वास्तम में possible नहीं है कि हम आज्यानता का परदा ऐसा लगा पाए option 4 सही है अब doubtful यहाँ पर option 3 हो डाता है क्योंकि हम पहले ही देख चुके है option 2 तो गलत है option 1 बिलकुल सही है option 1 तो तीनों में है अब इसका correct answer क्या बनता है तीसरा देख लेते है रॉल्स ने अपने न्याय के सिधानत के अंतरगत उपयोगितावाद के विभिन रूपों का उपयोगितावाद का सिधानत basically Bentham ने दिया था और Bentham ने बोला था अधिक्तम व्यक्तियों का अधिक्तम सुख यानि अधिक्तम व्यक्तियों का अधिक्तम सुख होना चाहिए और उसके लिए जो minority में होते है और example यहाँ पे 100 लोग है 100 में से 90 लोग अधिक्तम है 10 लोग य यह उप्योगीताबाद में Bentham ने कहा था तो बिलकुल सही यहाँ पर option 3 अगर यहाँ पर हम देखते हैं तो यह यहाँ पर बिलकुल सही हमें लग रहा है और option 4 भी यहाँ पर सही लग रहा है that's mean यह question ही गलत उड़ाता है इसका correct जो answer बनेगा वो बनेगा option 1, 3 और 4 एक, 3 और 4 यह सही होगा रॉल्स ने नियाय के कौन से मूल सिधान्त प्रस्तुत किये नियाय के मूल सिधान्त समाज स्वतंतरताओं का सिधान्त सामाजिक आर्थिक विश्यमताओं का क्रम विन्यास उप्योगितावाद का खंडन या आदर्शवाद को प्रमुकता और पिछला question भी य क्या वो सही था या नहीं था ठीक है तो इसका जो correct answer बनेगा आपका स्वतंतरताओं का सिधान्त इन्हों ने दिया है बिल्कुल इनका जो नियाय सिधान्त आपने पढ़ा होगा तो इन्होंने स्वतंतरताओं के और समानताओं की बात की थी पहला सही है सामाजिक आर्थिक विशमताओं का क्रम विन्यास यानि इन्होंने सामाजिक और आर्थिक विशमताओं के बारे में बताया और important चीज ये है इन्होंने जो पहला question रखा था theory of justice में वो रखा था विशमता क्या है what is inequality कि कुछ लोग बड़े-बड़े महलों में जी रहे हैं और कुछ लोग उनके महलों के नीचे जोपरिया बनाए हुए रह रहे हैं तो पिल्कुल उन्होंने सामाजिक आर्थिक विशमताओं को उसमें बताया है और इन्होंने उपयोगितावाद का खंड़न किया है जैस कोई भी थिंकर अपने आपको आदर्षवादी नहीं बोलना चाहता है कोई भी थिंकर अपने आपको आदर्षवादी नहीं बोलना चाहता है और ऑप्शन भी इसका सही होगा ठीक है ऑप्शन भी इसका सही होगा मूल सिधात में जो प्रस्तुत किये गए है इसमें आदर् प्रोसीजरल जस्टिस के कौन से रूपों की पहचान की है अब ये प्रोसीजरल जस्टिस क्या होता है प्रोसीजरल जस्टिस का मतलब होता है कि प्रोसीजर आपको सही अपनाना पड़ेगा जैसे हमारा संभीधान है संभीधान के तहत हमें जो भी नयाए दिया जाता है वो procedure के थुरू दिया जाता है ऐसा निये कि किसी के उपर एक चोरी का आरोप लगया उसे सीधी आप सजा दे दो ऐसा तो possible नहीं है किसी ने चोरी की है तो उसके लिए भी procedure है प्रोसीजर क्या होगा? किसी ने चोरी की, उसे पुलिस पकड़ेगी, उसे थाने ले जाएगी, थाने ले जाएगी, उसे 24 गंटे के अंदर पेश करना पड़ेगा, अगर पेश नहीं किया जाता है तो बन्धी प्रतिक्षी करन लगेगा, डैर्समिन वो क्या है? प्रोसीजर अपूर्ण यानि incomplete procedural justice शुद्ध प्रक्रियात्मक निया या अशुद्ध प्रक्रियात्मक निया है और यहां पर दिखिए दो contradictory आपको विचार यहां पर दिख रहे होंगे तो पहला दिखिए पूर्ण प्रक्रियात्मक है यह अपूर्ण भी हो सकता है ये शुद्ध प्रक्रियात्मक है लेकिन अशुद्ध नहीं हो सकता है प्रोसीजरल जस्टिस या तो पूरी तरीके से प्रोसीजर को हम फॉलो करेंगे पूरी तरीके से अगर हमने प्रोसीजर को फॉलो करना है तो पुलिस क्या करेगी पुलिस सबसे पहले चोर को पकड़ने से पहले वारंट ठीक है वारंट लाएगी और वारंट दिखाएगी फिर सर्च करेगी यह पूर्ण हो सकता है दूसरा अपूर्ण भी हो सकता है प्रक्रियत मतना है अपूर्ण में क्या होगा कि पुलिस को अग इसलिए हम वारंट नहीं लाएंगे, पहले चोर को पकड़ेंगे, उसके बाद देखी जाएगी, तो वो अपूर्ण प्रक्रियात्मक नहीं है, यानि यहाँ पर पूरी तरीके से प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया, लेकिन प्रोसीजर को फॉलो तो किया है, या फिर यह इदांत के अंतरगत कौन से लक्षन या कौन सी विशेषता है स्विकार की है, नियायस मास का प्रतम सद्गुण है, यह पहले ही देख चुके हैं, ऑप्शन एक तो होगा, बैस मिन ऑप्शन भी यहाँ पर अटोमेटिकली गलत हो गया, और ऑप्शन सी यहाँ पर procedural justice की बात की, और यह उपर वाले question में ही हम देख चुके हैं, उपर वाले question में बिलकुल यही बात की थी, procedural justice की, अगला सामाजिक नयायस सरोकार, यानि इनका जो theory of justice है, यह सामाजिक नयायस सरोकार रखता है, तो बिलकुल सही बात है, राजनितिक नयायकी प्रमुकता, आप लोगों के कोई question है तो आप question बिल्कुल साथ साथ पूछ सकते हैं बिल्कुल option D is right answer हन्ना आरेंट ने मनुष्य की गतिविधियों को किन स्तरों पर पहचान की श्रम, कृत्य, कारिवाई या क्षमता इसका correct answer क्या होगा इसको हम detail में देख चुके हैं बताएए हन्ना आरेंट ने जो activities को divide किया है वो तीन भागों में divide किया है कौन-कौन सी श्रम, बिल्कुल सही option C, श्रम, कृत्य और कारिवाई option C, right answer of this question और ये अभी यहाँ पर हम अटक गए है reason यह है कि 107 ही question यहाँ पर हम देख पा रहे है 107 question यहाँ पर देख पा रहे है पुराने questions देखने होंगे, कहां होंगे 107 से आगे के यह नई screen आप देख पा रहे है 107 से आगे के question आप देख पा रहे है question number 108 देख पा रहे हो आप अपनी screen पे अगर देख पा रहे हो तो हाँ बोलिए तो हम आगे चलेंगे question number 108 है आरेंट के अनुसार सर्वादिकारवाद के प्रमुक उदाहरन कौन से है अन्ना आरेंट ने सर्वादिकारवाद के जो प्रमुक उदाहरन बताये है वो आपको बताने है नाजीवाद स्टालिनवाद व्याभारवाद, उप्योगितावाद option 2 ही इसके सही होंगे देखिए उप्योगितावाद कभी भी सर्वादिकारवाद नहीं होता है तो यह automatically 4 यहाँ पे तो यह गलत होड़ाता है व्याभारवाद भी नहीं होता है, जहाँ पे 3 है वो automatically गलत होड़ाता है इसका correct answer क्या होड़ाता है option A option A, एक और दो यानि स्टालिनवाद और नाजीवाद इन दोनों कुनोंने सर्वादिकारवाद यानि totalitarian regime माना था माओं ने असंगती के सिधान्त का प्रतिपादन करते हुए किनके मध्य असंगती का वर्णन क्या है देखिए जो असंगती का सिधान्त है असंगती का सिधान्त वर्ण संगश का सिधान्त ही है यहाँ पर आपने बिल्कुल confused नहीं हो ना असंगती का सिधान्त यानि जैसे आपके पूंजी पती और मजदूर के बीच असंगती का सिधान्त काम करता है यानि इनके कोई और इंट्रस्ट है, इनके कोई और इंट्रस्ट है, इनके बीच आपस में वर्ग संगश रहता है, तो असंगती का सिदांत वही है, वर्ग संगश, दिखिए इन्होंने किनके मध्य है, असंगती यानि वर्ग संगश माना, उत्पिडित वर्गो एमम सामराज्यवाद के मध्य, किसानों और पूझी पती के मध्य, पूझी पती और सर्वहारा वर्ग के मध्य, सामराज्यवाद तथा जनता के मध्य और इसमें से एक चीज तो मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ जो हम लोगों ने पढ़ा था कि इन्होंने सर्वहारा वर्ग की बात की थी पूजी पती और सर्वहारा की नोने बात की थी ठीक है और जब हम देखते माओ समराज्यवाद के उपर भी बात करते हैं समराज्यवाद का जो सिधांत लैनिन ने दिया था उसकी भी नोने बात की है यानि समराज्यवादी देश क्या है ये उत्पीडन करते हैं गरीब देशु का ठीक है एक और तीन तो सही होगा अब एक और तीन किसान और पूजी पती किसानों की भी नोने बात की है तो दो भी सही होगा, सामराज्य वाद तथा जनता, सामराज्य वाद तथा जनता automatically हो जाता है, कैसे, क्योंकि option 4 यहां पर हर जगा है, that's mean option 4 तो compulsory है, तो इसका correct answer क्या बनता है, option D, 1, 2, 3, 4 लोक युद के संदर्ब में माओं ने क्या विचार प्रस्तुत किये, माओं ने सेना वा हतियारों की तुल्ला में जनता को अधिक महत्तो परदान किया, युद के हतियार निर्णाएक तत्व नहीं होते हैं, निर्णे मनुष्य द्वारा किया जाता है, जड़ वस्तुव युद के लिए जनता से अधिक शष्त्र महत्तो पूं है, लोक युद, लोक युद का इनका मतलब क्या था, लोक युद का मतलब जब ओमनिस्ट करांती आजाएगी, ओमनिस्ट करांती के बाद छोटे मोटे जो पूझी पती बचेंगे, या फिर जो शोशन कारी बचेंग यहां पर देख पा रहे हैं, युद के हतियार निर्णायक तत्व नहीं होता है, निर्णायक तत्व कौन होता है, निर्णायक तत्व कभी जडवस्तु नहीं होती है, जडवस्तु क्या होता है, शष्त्र जिसमें जान ही नहीं होती है, यानि निर्णायक कौन होता है, निर किताबों को लेखकों के साथ वेल्यॉप्राइशंद प्रॉफिट ये किताब है काल मार्क्स की The Human Condition किताब हनना आरेंट की ब्लैक सकेन वाइट मार्क्स ये फ्रेंज फैनों की किताब है और कॉलिशन गौर्वर्मेंट ये माओने किताब लिखी है इसका सही sequence बनता है option B हन्ना आरेंट की निमलिखित पुस्तकों को क्रम में व्यवस्तित कीजिए origins of totalitarianism, human condition between past and future on revolution और जब हम देखते हैं हन्ना आरेंट को तो हन्ना आरेंट ने सबसे पहले जो किताब लिखी थी जो हमने पढ़ा था सबसे पहले इन्होंने totalitarianism की बात की थी क्योंकि इन्हें मूल बूत तोर पे या फिर बेसिक तोर पे इन्हें जाना किसलिए जाता है totalitarianism के उपर, totalitarianism के बात फिर इन्होंने human condition की बात की human condition में ही इन्होंने activities की बात की थी between past and future on revolution ये सबसे last में आती है ठीक है और ये कम से कम आपने one liner जो आप पढ़ रहे हैं उसमें आपने इसकी dates बगेरा सब कुस देख लेना एक बार उत्पादन के साधनों के आधार पर मार्क्स के एतिहासिक बहुतिक बात की अवस्थाओं में निमलिकित में से कौन सा कथन सही है किसके उपर एतिहासिक बहुतिक बात कौन सा कथन सही है दास विवस्था किनों ने बात की बिल्कुल दास विवस्था किनों ने बात की दास विवस्था ये कब लाई गी थी दास विवस्था इसको फ्यूडले एज में यापती है दास विवस्था उसके बाद उत्पादन की एशय पद्धितिया प्रणाली किनों ने बात की है पुझीवादी यूग की भी बात की है सामन्ती यूग की भी बात की है इनोंने तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D ये सभी ये सभी यानि इन सभी की इनोंने बात की है दास विवस्था की बात की है उत्पादन की एशय पद्धितिया और प्रणाली की भी इनोंने बात की है दिवादि यूग और समंती यूग सभी की बातिन होने की है। अगला प्रमाक्स की किताबेs ड़क्स मेंजस्ट मैनिफैस्टो ये तो सभी को पतावगा एका दो तो यहां पे देख लीजिए एक आदो कहां पे हैं सिर्फ यहां पे हैं एक से ही आप इसका अंसर निकाल सकते हैं लेकिन पूरा देख लेते हैं अधिक पॉलिटिकल एकॉनमी नाइंटिन फिफ्टीन नाइन में आती है दसिबिल वार अठारा सो इकतर दा हॉली फैमिली अठारा सो पजहतर में और इसका करेक्ट सिक्वेंस ऑप्शन भी यहां से नीचे जितने भी कॉशन है यह असर्षन और रीजन के हैं जहां पर असर् और रीजन दोनों सही है लेकिन व्याक्या सही नहीं है वहां पर भी आएगा जहां पर ए गलत है आर सही है आर गलत वहां पर सी और जहां पर ए गलत है आर सही वहां पर डी नेख लेते हैं ग्रामशी के अनुसार नागरिक समाज में बुद्धी जीवी वर्ग की महतुपुण भूमिका होती है बिल्कुल होती है नागरिक समाज अपने रचनात्मत नूतन विचारों के आधार पर आधिपत्ती की स्थापना करता है नूतन मतलब नए तो इसका जो गरेक्ट आंसर है एक बार इसको देख लेते हैं ठीक है उपर इनोंने क्या बात की है बुद्धी जीवी रचनात्मत काम करते हैं और बुद्धी जीवी ही नए विचार लाते हैं और बुद्धी जीवी के द्वारा ही क्या होता है नागरिक समाज में आधिपत्ती की स्थापना होती है that's been इ अगला प्रशन हन्ना आरेंट ने अमूर्थ विचारों के प्रति अपनी रूची व्यक्त की अमूर्थ जो विचार है abstract जो thoughts है उसके बारे में अपने अपनी सहमती पेश इनोंने की है बिलकुल की अमूर्थ विचारों के प्रति पुर्दा डाउटफूल है नहीं अमूर् यानि अमूर्थ नहीं, मूर्थ विचारों के प्रती, जिसे देखा जा सके, जिसे समझा जा सके, जिसे महसूस किया जा सके, that's mean हना आरेंट ने मूर्थ विचारों के प्रती अपनी सहमती व्यक्त की है, that's mean option A गलत उडाता है, आर यहाँ पर देख लेते हैं, उनके अनुसार व्यक्ति निष्ट अनुभूती को क्रमबद नहीं किया जा सकता, उसको केवल यथार्थ रूप में अनुभाव क्या जा सकता है, तो यथार्थ रूप की बाद तो मूर्थ में होती है, ना कि अमूर्थ में, that's mean R सही यह A गलत है, option D is right answer, आरेंट व्यवहारवाद को मशीनी कुशलता का प्रेरक मानती है, और यह हम पहले ही पढ़ चुके हैं, बिल्कुल सही, आरेंट ने व्यवहारवाद को मशीनी कुशलता बताया था, जिसे हमने देखा था, mechanical, उनके अनुसार व्यवहारवाद, सरवाधिकारवाद की और ले जाने वाली विचारधारा है, और जब मशीनी बन जाएगा, राज्ये, मशीनी बन जाएगा, तो वो ऑटमेटिकली कहा पहुंच आएगा, सरवाधिकारवाद की और बढ़िया आएगा, ओप्शन ए, इसका सही होगा, आरेंट के अनुसार प्राचीन यूनानी नगर राज्ये में राजनितिक जीवन की प्रधानता थी, जो प्राचीन यूनानी नगर वहाँ पे बिलकु सही बात है, राजनिति प्राचीन यूनानी नगर को इन्होंने बेस्ट माना था और प्राचीन यूनानी नगर में ही अच्छी स्वतंतरता मिलती थी, राजनितिक स्वतंतरता मिलती थी, लेकिन आज के टाइम पे ये नहीं मिल रही है, तो आज के टाइम में ये विद्यमान है, ये बिलकुल गलत है that's mean इसका correct answer option C होगा A सही है R गलत है question number 120 आरेंट ने मनुष्य की गत्य विधी की तीन स्तरों पर पहचान की है श्रम कृत्य और कारवाई बिल्कुर सही आरेंट ने श्रम को उच्चतर स्तर प्रदान किया यहां पर आप बोल सकते हैं highest जो है वो इन्होंने कारवाई माना कारवाई माना लेकिन यहां पर श्रम दिया जा रहा है that's mean इसका correct answer option C होगा A सही है R गलत है I hope clear होगा आपको आरेंट ने तर्क दिया कि सर्वाधिकार वाद आधुनिक यूग की अभूत पूरु गटना है बिल्कुल सही बात इन्होंने सर्वाधिकार को आधुनिक यूग की अभूत पूरु गटना कहा था और हम यह पहले question ऐसा देख चुके हैं चिर्समत चिर्समत यानि classical निरंकुष तंत्र और निर्शन्स तंत्र के अनुसार इसका विश्लेशन नहीं किया रा सकता यानि पहले type का जो निरंकुष वाद था पहले type का जो aristocracy थी या autocracy थी या फिर सर्वाधिकार वाद था आज के time से पिछले time से इसका विश्लेशन नहीं किया जा सकता है यह एक अभूत पूरु गटना है ऐसी गटना पहले इतिहास में कभी नहीं गटी है यहाँ पर सही इसका विश्लेशन भी बता रहे है कि अभूत पूरु गटना क्यों कहा अभूत पूरु गटना इसलिए कहा जो classical निरंकुष तंत्र था क्लासिकल जो सरवादिकार वाद था या निरिशर्श तंत्र था उसके अनुसार इसका विश्लेशन नहीं किया जा सकता है इसलिए यह अभूत पूरु है और इसको भी हम देख चुके थे बिल्कु सही है इन्होंने उपनिवेश्वाद को शोषन का एक विश्त्रित धाचा माना उपनिवेश्वाद जातिये और सांस्कृतिक शेष्टता का मुखोटा लगाकर पूझी वाद के आर्थिक स्वार्थों की पूर्ति करता है तो उपनिवेश्वाद उपनिवेश्वाद उद्पीडन कैसे करता है यह सांस्कृतिक शेष्टता का मुखोटा लगाकर पूझी वाद के आर्थिक स्वार्थों की पूर्ति करता है और इसलिए शोषन किया जाता है that's mean option A इसका भी सही होगा अबला प्रश्ण देख लेते हैं कि ज्यादा क्लियर नहीं है बड़ देख सकते हैं इसको माओ सैनिक एवं राजनितिक शक्ती में गनिष्ट संबंद मानता है माओ सैनिक और राजनितिक शक्ती में एक गनिष्ट संबंद मानता है और बिलकुल मानता है यानि जो सैनिक शक्ती होती है वो definitely राजनितिक शक्ती के हाथ में होती है और उनमें घनश्ट संबन्ध होता है और राजनेता या फिर जो राज्ये है वो सैनिकों का प्रयोग दमन के लिए भी कर सकता है ये बिल्कुल सही है माओं के अनिसार राजनितिक शक्ती बंदूक की नौक से पेदा होती है और राजनितिक शक्ती कहां से पेदा होती है बंदूक की नौक से पेदा होती है तो आप यहां कह सकते हैं सैनिक और राजनितिक शक्ती में संबन्ध है ए और आर दोनों सही है और इसकी व्याख्या भी से ही है, option A इसका correct होगा, माओ के अनुसार आर्थिक मोर्चे पर समाजवादी करांती हो जाने के बाद, तीके आर्थिक मोर्चे पर समाजवादी करांती हो गई, इसके बाद समाजवादी विवस्था अपने आप सुद्रण नहीं हो पाएगी, यानि आपने करांती कर लिए, करांती के कारण अपने आप आपकी जो समाजवादी विवस्था है अपने आप सुद्रणी होगी इसके लिए इन्होंने नए लोकतंत्र की बात की थी माओ के नुसार इसके लिए राजनितिक, सांस्क्रितिक, शैक्षिक और विचार धारात्मक मोर्चो पर समाजवाद को बढ़ावा देना अवशक समझा और जिसमें लंबा समय लगेगा तो यहाँ पर देखिए इसका करेक्ट आंसर ए है, उपर किसकी बात की जा रही है, समाजवादी करांती हो जाने के बाद वो एकदम से सुद्रणी नहीं होगी, क्यों नहीं होगी उसका रीजन यहाँ पर दिया गया है माओ को जणपुझ की सूजबूझ में विश्वाश नहीं था, माओ को जणपुझ, जणपुझ का मतलब का होता है आम आदमी की सूजबूज में जादा उन्हें विश्वाश नहीं था, बिलकुश स़ई बात है आम आदमी की सूजबूज में वो विश्वाश नहीं रखते थे, इसलिए इन्होंने किसकी बात की थी, इन्होंने बात की थी, सम्मिवादी दल की, माओं के अनुसार विचार धारात्मत दृष्टी से शारीरिक श्रम की तुनला में बौधिक श्रम गौण है, अता उसे देर देरे समात कर देना चाहिए, अब देखिए उपर किसकी बात की जा रही है, उपर बात जन्पुन्ज की की जा रही है, नीचे किस चीज की बात की जा रही है, नीचे विचार धारा की बात की जा रही है, शारीरिक श्रम की बात की जा रही हाला कि दोनों सही है, लेकिन सही व्याक्षा, इसकी नहीं ये दे पा रहा है, that's mean इसका जो correct answer होगा, वो होगा option, option B, इसका सही answer होगा, अगला प्रशन, राज के अनुसार, नैतिक और सामाजिक दर्शन के अंतरगर्थ, न्याय संगत और उचित के भी संबंध है, और उचित का स्थान उत्तम या शुब से पहले है, और ये question हम देख चुके हैं, detail में, detail में हम इस question को देख चुके हैं, पहले ही, ठीक है, तो अभी हमारे दो तिन question बसते हैं, इसको हम cover कर लेते हैं, तो पहला option तो हम देखी चुके हैं, पहला, ये बिल्कु सही है, दूसरा, राज की नियाय विवस्था के अनुसार, सुखी लोगों के सुख को चाहे कितना ही क्यों न बढ़ा दें, उससे दुखी लोग पर किसकी बात की जा रही है, नेतिक और सामाजिक दर्शन की बात की जा रही है, नीचे सुखी और दुखी लोगों की बात की जा रही है, हाला कि ये दोनों सही है, लेकिन इसकी सही explanation यहाँ पे नहीं दी गई है, अगला प्रशन देखते हैं, question number 127, कथन में दिया गया है, रॉल्स के न्याय के प्रथम सिधान्त में नहित समान स्वतंतरताओं को उन अधिकारों के रूप में पहचान सकते हैं, जो उदार लोगतंतरे प्रणालियों के अंतरगत पाए जाते हैं, तो रॉल्स के न्याय के प्रथम सिधान्त, दो सिधान्त इ इन्होंने क्या कहा समान स्वतंतरताओं को अधिकारों के सुरूप में पहचान कर सकते हैं जो उडार εν प्रणालियों के इंतरगत पाये जाते हैं यह बिल्कुल सही है रीजन देख लेते हैं रॉल्स के अनुसार कुछ समान स्वतंतरताओं में केवल इस शर्ट पर कमी की जा सकती है कि इस स्वतंतरता की कुल मात्रा में व्रिधी होनी चाहिए अब उपर बात जो प्रतम सिधान्त है ये कि प्रतम सिधान्त स्वतंतरताओं की बात करता है समान्ताओं की लेकिन यहाँ पे जहाँ पे यह स्वतंतरताओं को सीमित करने की बात की जाती है वहाँ पे यह differentiation सिधान्त यानि यह दूसरा सिधान्त है उपर पहले सिधान्त की बात की जा रही है नीचे दूसरे सिधान्त की हलाकि दो मनों सही है लेकिन इसका correct answer क्या होगा फिर option B क्योंकि सही explanation नहीं है Ross ने अपने नियाय सिधान्त के अंतरगत उपयोगितावाद के विभिन रूपों का विरोध किया है और इसको हम पहले भी देख चुके हैं दो या तीन बार हम देख चुके हैं इस question को बिल्कु सही बात है इन्होंने उपयोगितावाद का खंडम किया है Ross के नुसार उपयोगितावाद का धे उपयोगितावाद कहां तक सीमित था कुल उपयोगिता की अधिक्तम रिद्धी है चाहे उसका वित्रण किसी भी रूप में क्यों ना हो इसका correct answer option A होगा क्योंकि अधिक्तम सुक्की बात की थी हलाकि उसका वित्रण 90 लोगों में हो और 10 लोगों को आप मारी दो इस तरीके से question number 129 last question है ये Ross के अनुसार अज्यानता के परदे के पीछे बैठे मनुश्य स्वार्थ परायन तो है परंतु एहमवादी नहीं है अब देखिए रॉल्स ने बिलकुल सही ये बात कही थी अज्यानता के परदे के पीछे जो लोग बैठे हुए है वो मनुश्य स्वार्थ परायन तो है परनतू एहमबादी नहीं। उनके अंदर स्वार्थ तो हो सकता है लेकिन एहम उनके अंदर नहीं हो सकता है। दो मिनट में जुड़ता हूँ थोड़ी सी क्लास बची मेरी। रॉल्स के नुसार अज्ञान के परदे के पीछे बैठे मनुश्य नियाय के नियमों का पता लगाने के उदेश्य से परसपर सहमती पर पहुचने के लिए इकत्र हुए अब यहाँ पे जब आप देखोगे असर्शन में क्या बात की गई है रोज के नुसार अज्यानता के पीछे बैठे लोग अहनबादी नहीं है वो स्वार्थ परायन हो सकते हैं ये बिल्कु सही है रीजन देखिये रोज के नुसार अज्यानता के परदे के पीछे बैठे मनुश्ये न्याय के नियमों का पता लगाने के उदेश्य से परसपर सहमती पर पहुचने के लिए एकत्र हुए है अब उपर बात की जा रही है स्वार्थ परायन कि वो स्वार्थ परायन क्यूं है और एहमबादी वो क्यूं नहीं है अगर इन दोनों की बात यहां पे नीचे की होती इसका आंसर ए होता बट इसका आंसर भी है क्योंकि दोनों सही है लेकिन explanation यहाँ पे बिल्कुल भी सही नहीं है तो यह लगबग हमने जॉन रॉस तक के यह सारे question हमने देख लिए 129 question यहाँ पे थे आगे के जो हमारे question बनते हैं आगे के जो हमारे practice question रहेंगे उसको भी हम discuss करेंगे आगे की classes में तो अभी आपका कोई question है तो आप question पूछ सकते हैं